जैसा कि हम सब जानते हैं कि मचलियों की बहुत सारी प्रजाती हमारे अलग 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 देशों में पाई जाती है। हम सब जानते हैं कि अगर मचलियों को पानी से बहार निकाल दिया जाए तो ज्यादा देर तक जिन्दा नहीं रह सकती है। को बता दे कि यह मचली जमीन के अंदर रहती है और जब इसे भोजन की जरोत होती है तो यह जमीन से बाहर निकल कर कीड़े मकोडों का अपना सिकार बनाती है। लेकिन मचली पानी के बाहर जिन्दा रहने के साथ सा जमीन पर अराम से चलती फिटती भी है। आपको हमारी बातों पर भरोसा नहीं होगा लेकिन यह बात सच है। थाइलेंड से लगने वाले प्रशान महासागर में मड इसके पर नाम की प्रजाती की मचलीयां पाई जाती है। जो पानी से बाहर सास तो लेती ही हैं और बाहर निकलकर मज़े से कई घंटे धरती पर खेलती कूथती भी हैं। दरसल इस मचली का सरीर इस तरह से बना होता है कि यह पानी के अंदर और बाहर संदूलन बनाए रखने में सफल रहती है। यह सब संभव होता है इसके सरीर में बने दो स्पंज पाउच की वज़े से यह ऐसे दो थेले नूमा सेल होते हैं जिनका उपियोग या जमीन पर आते वक्त इनमें पानी भर लेती हैं और इस पानी से अपने गिल्स को गिला रखती हैं और जब दोनों थेलियों वाली पानी खत्म हो जाता है या सूप जाता है तो यह अपने मूँ से ओक्सिजन ले लेती हैं इसी वज़े से कई घंटों तक पानी के बाहर भी मजे से रह सकती हैं कीचड़ो दलदल में रहने वाली इस मचली की आख इसके सिर्के उपर वाले हिस्से में होती है और आकार में बड़ी भी होती है यह मचली थाइलेंड के प्रसांद महासागर में पाई जाती है ऐसी एक मचली बलेनीज नाम की है जो समुन्दर से बाहर आका जमीन पर अपना समय बिताती है यानि कि यह मचली मड़ी स्कीपर की तरह पानी और जमीन दोनों स्थान पर रह सकती है बलेनीज में से कुछ प्रकार की मचलिया तो पानी से कुछ समय के लिए बाहर लहरों के साथ आ जाती है और उनी के साथ वे खुद को गीला भी रखती है लेकिन धीरे-धीरे ये पानी से बाहर रहने लगी इसके लिए उन्होंने बदलते तापमान और ऑक्सीजन इस्थर के अनकुल खुद को ढाल भी लिया है बेज्ञानिकों ने इस पर कई सोध भी की है जिससे यह पता चला है कि यह मचली पानी और जमीन दोनों स्थानों पर जीवित रह सकती है तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरू बताएं हमारे द्वारा दीगे जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों में जरू सेय करें